हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका VStareducation YouTube channel पे। और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे cell organelles and structure and their function, ठीक है ना। तो सबसे पहली बात तो देखो, Cell Organelles के बारे में आपको पता होना चाहिए कि Cell Organelles किसको <coughs> बोला जाता है, सॉरी, ठीक है ना। एक्चुअली तबीयत ख़राब हो रही है जैसे कि आपको भी पता है, ठीक है। तो बट फिर भी आप पढ़ो, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे cell organelles structure and function के बारे में। एक बात और बता दूं, मेरे पास मैसेज आए थे कि सर इतना कम टाइम बचा हुआ है और हम कैसे कर पाएंगे, ठीक है ना, हम थोड़ा सा डीमोटिवेटेड हो रहे हैं, तो मोटिवेटेड कर दो हमें। तो देखो भाई, वैसे तो मोटिवेटेड नाम की कोई चीज़ नहीं होती, आपकी अपनी लगन है। अगर आपको अपने आप निकालना है, कुछ बनना है ज़िंदगी में, कुछ करना है, तो भाई मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है ना। जो इस बात को कह रहे हैं कि मैं डीमोटिवेटेड हो रहा हूँ, वे अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर नहीं निकलना चाह रहे, ठीक है। ये उनके लिए है, वे अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर नहीं निकलना चाह रहे हैं बिल्कुल भी, क्योंकि अगर वे अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर निकल जाएंगे तो गाइस 7 यूनिट ज़्यादा नहीं है, 7 यूनिट आपकी 2 मंथ में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है ना। 7 यूनिट 2 मंथ में कंप्लीट हो जाती है आपकी, ठीक है ना। और 7 यूनिट ही आपको चाहिए होती है CSIR में वेस्ट करने के लिए, ठीक है। जैसे कि आपने मेरी स्ट्रेटजी क्लास देखी होगी। देखो गाइस, ऐसा होता है कि आपको कुछ किसी चीज़ को करने के लिए ना लगन होनी चाहिए, सबसे पहली बात। और किसी चीज़ को करने के लिए लगन होने के लिए आपको सबसे पहले अपने आप पर विश्वास होना चाहिए कि हाँ इस चीज़ को मैं कर सकता हूँ, ठीक है ना। इस पहले तो विश्वास ये होना चाहिए कि इस चीज़ को मैं कर सकता हूँ, फिर उसकी स्ट्रेटजी बनाओ, ठीक है ना, कि किस प्रकार से मैं इसको कर सकता हूँ। फिर आपको धीरे धीरे लगना स्टार्ट हो जाएगा कि हाँ मैं इस चीज़ को कर लूँगा, ठीक है, फिर मैं इस चीज़ को कर लूँगा। फिर उसके लिए हार्ड वर्क करो, ठीक है ना। स्ट्रेटजी बना ली, प्लान बना लिए हमने सारे, ठीक है ना, और हमारे अंदर बिलीव आ गया कि हाँ मैं इस चीज़ को कर लूँगा। फिर करो अपना हार्ड वर्क, और हार्ड वर्क ऐसा करो कि आपका परिणाम कुछ ना कुछ अच्छा मिले, ठीक है ना। मैं ये नहीं कहता किसी का परिणाम अच्छा नहीं मिलता, किसी का अच्छा मिल जाता है। तो अगर आपको परिणाम अच्छा नहीं मिला तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम करेंगे। और सबसे बड़ी बात होती है यहाँ पर इग्नोर करने की, ठीक है। आपको इग्नोर करना पड़ेगा, आपको अपने रिलेटिव्स को इग्नोर करना पड़ेगा, आपको निगेटिविटी से बचना पड़ेगा, उसको इग्नोर करना पड़ेगा। अगर आपसे कोई नू कहता है कि आपसे नहीं हो पाएगा तो आपको उसको इग्नोर करना है। कोई आपकी हंसी मजाक बनाता है उसको इग्नोर करना पड़ेगा। कोई आपको देख करके हंसता है, ठीक है ना, कि क्योंकि देखो ऐसा होता है जब इंसान प्रिपरेशन में होता है ना, तो क्या होता है कि वो अपना माइंड, उसका माइंड सेटअप होता है कि वो अपना पढ़ाई पर ध्यान रहे, ठीक है ना। इसलिए वो जैसे मैं अपने साथ करता था कि अगर मैंने कोई चीज़ पढ़ी तो रिकॉल रिवीजन, अगर मैं कहीं पर जा रहा हूँ या फिर कहीं पर बैठा हूँ तो रिवीजन रिकॉल, मतलब रिकॉल वहीं पर कर लेता था, ठीक है ना। तो तो इंसान सोचता है कि ये बंदा जो है अब डिप्रेशन वगैरह में चला गया, तो ऐसा कुछ नहीं, इग्नोर करना सीखो, ठीक है। तो लाइफ में काफ़ी सारे टाइम ऐसा आता है कि आपको इग्नोर करना पड़ता है, ठीक है। तो आप इग्नोर करना सीखो और हार्ड वर्क करो, ठीक है ना। स्मार्ट स्ट्रेटजी के साथ हार्ड वर्क करो। जो भी आपका कंफर्टेबल जोन है, जब तक आपका एग्जाम नहीं आता, जब तक आपका एग्जाम नहीं आता तब तक इस एग्ज़ाम के लिए जी जान लगा दो, ठीक है ना। या तो इस पार या फिर उस पार, या तो इस पार या फिर इस पार। काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं कि सर हम इस बार ड्रॉप कर लें क्या, हम अपना नेक्स्ट टाइम दे देंगे। तो भाई साहब ऐसा है कि CSIR का ये पता नहीं कि अगले बार वो देगा या फिर नहीं देगा, ठीक है। क्योंकि CSIR वालों पे अब ये विश्वास मत करो कि वो दिसंबर में दे देगा या नहीं दे देगा। इस बार मतलब लास्ट बार अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर आ जाओ। खाना छोड़ना है खाना छोड़ो, नींद छोड़नी है नींद छोड़ो। किसी को नहीं पता कि <clears throat> किस प्रकार से नींद कम करनी है, तो भाई साहब अपना खाना कम कर दो, ठीक है ना, अपना खाना कम कर दो। और अगर बीमार हो रहे हैं तो बीमारी से बचो, सबसे पहले डॉक्टर से सलाह लेते रहो, ठीक है ना, डॉक्टर से सलाह लेते रहो टाइम टू टाइम, और अपने खान पीन पर ध्यान दो, ठीक है। तो देखो <coughs> इस बार आपको करना है, ठीक है, इस बार करना है। और जो आपने सोच लिया, एक बार अगर सोच लिया कि आपने करना है तो उससे पीछे नहीं हटना, चाहे आपका दिन रात एक करनी पड़े, ठीक है ना। अब देखो मैं ही हूँ, मैंने जब आपसे कह दिया कि मैं आपकी यूनिट कवर कराऊंगा तो चाहे मैं किसी भी कंडीशन में हूँ, ठीक है ना, मैं किसी भी कंडीशन में हूँ, मैं आपकी यूनिट कवर करवाने वाला हूँ। मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि मुझको टाइफाइड है, एक तो टाइफाइड है और आपकी जो निमोनिया की फर्स्ट स्टेज होती है वो होती है, ठीक है ना, वो हो रही है। मुझे बोलने में भी इस समय प्रॉब्लम हो रही है, बट फिर भी मैं आपको आपका जितना भी सिलेबस है वो <clears throat> जितना भी मैंने आपसे वादा किया मैं आपको वो पढ़ाऊँगा, ठीक है ना। तो चलो बात करते हैं, मतलब तो इसी प्रकार से आपको भी देखो पीछे नहीं हटना है, सोच लिया एक बार करना है तो बस करना है, उसी के ऊपर आपको मेहनत करनी है। आपको लोग बागों को इग्नोर करना पड़ेगा कि कोई क्या कह रहा है, कोई क्या नहीं कह रहा है। कोई शादी अटेंड नहीं करनी, मत करो शादी अटेंड, कोई ज़रूरी नहीं है शादी अटेंड करनी। अगर सक्सेस हो जाओगे ना, कुछ लाइफ में बन जाओगे तो ऐसे जाने कितनी शादी अटेंड करोगे, ठीक है ना। कोई पार्टी अटेंड नहीं करनी, मत करो। तो अपने फ़िलहाल में अपना जो कंफर्टेबल जोन है उससे पहले बाहर आओ, ठीक है ना। अपना जो कंफर्टेबल जोन है उससे आप बाहर आओ, ठीक है। तो बस यही आपको करना है, अपना जो कंफर्टेबल जोन है उससे बाहर आने की कोशिश करो। अगर आप 2 घंटे अपनी नींद कम कर सकते हो, ठीक है ना, 2 घंटे अपनी नींद कम कर सकते हो, 2 रोटी दिन में, 2 रोटी जो होती है वे दिन में कम कर सकते हो, तो अगर इतना करोगे और इतना जो तुमने 2 रोटी कम करी और 2 घंटे की नींद कम करी है, इतना समय अगर आप अपनी पढ़ाई पे दोगे, अगर आप अपनी स्टडी पे दोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होने वाला है, ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा बेटर होने वाला है। इस समय अगर मैं अपनी कंडीशन बताऊँ <clears throat> तो ऑलमोस्ट मुझे 2 से 3 महीने हो गए हैं, मैं अभी तक 4 से 5 घंटे से ज़्यादा नहीं सोया, ठीक है ना। 4-5 घंटे से ज़्यादा नहीं सोता हूँ। एक्चुअली मैं गांव में रहता हूँ और यहाँ पर रात को सोना होता है आपका 1 बज जाते हैं या फिर 2 बज जाते हैं, ठीक है ना। 1 बज जाते हैं या फिर 2 बज जाते हैं और सुबह को 6 बजे या फिर 7 बजे, तो मोस्टली 6 बजे उठना हो जाता है, ठीक है ना। 6 बजे यहाँ पर उठना हो जाता है और फिर पूरे दिन ऐसे ही लगे रहते हैं। <clears throat> यहाँ पर दिन में मेरी आदत भी नहीं है कि मैं दिन में सो जाऊँ, कभी कभी मन करता है बट फिर भी मैं सोता नहीं हूँ क्योंकि नींद ही नहीं आती दिन में। तो अपना फोकस करो, अपना फोकस करो, नींद वगैरह को कम करो, ठीक है ना। अपना अधिकतर अगर जब फ्री हो तो सोचो अपने CSIR के बारे में, अपने करियर के बारे में सोचो, ठीक है ना। एक बार अगर CSIR qualify हो गया, आराम से कहीं पर भी PhD join कर लेना, आपकी फेलोशिप आती रहेगी, आपकी फेलोशिप आती रहेगी। और फेलोशिप आपको पता है कितनी होती है। आप अपनी आराम से <clears throat> जो भी आपके साथ में नौकरी कर रहे होंगे उनकी नौकरी चल रही होगी, आपकी PhD चलेगी, ठीक है ना। आपकी क्या चलेगी, PhD। वैसे तो अब गवर्नमेंट ने <clears throat> ये नियम निकाल दिया है कि असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आपका जो है PhD या फिर नेट JRF की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है ना। बट ये तो प्लान कभी भी चेंज हो सकता है, ठीक है ना। जिस प्रकार से इस समय ये किया है कि असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आपका PhD या फिर आपकी जो है नेट वगैरह की ज़रूरत नहीं है, तो क्या पता अगले आने वाले टाइम में ऐसा बोल दें कि इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है ना। तो जो आप तैयारी कर रहे हो उस तैयारी में लगे रहो, क्योंकि अगर आपको PhD करनी है तो एक फेलोशिप लेनी पड़ेगी, क्योंकि आपके पास आपको ही पता होगा PhD आप 2.5 साल से 6 साल के बीच में जमा कर सकते हो, ठीक है ना। जो आपका PhD का टाइम होता है वो 2.5 ईयर्स टू 6 ईयर तक का होता है, ठीक है ना। इसके बीच में आप कभी भी अपनी जो है थीसिस जमा कर सकते हो, ठीक है। तो देखो भाई साहब, बस आपको अब इतना ही ध्यान रखना है। मान लो आपने अगर ऑन एन एवरेज 3 से 5 साल लगाए, 3 से 5 साल लगाए अपनी PhD को कंप्लीट करने में, तो आपकी जो एक प्रकार से स्कॉलरशिप बनी रहेगी गवर्नमेंट के थ्रू, ठीक है ना। गवर्नमेंट के थ्रू एक स्कॉलरशिप बनी रहेगी, बट वो जब बनेगी जब आपका CSIR qualify हो जाएगा, ठीक है। इस समय आपके फॉर्म निकले हुए हैं काफ़ी सारे। इस समय आपके काफ़ी सारे फॉर्म निकले हुए हैं, जैसे कि आपका ASRB का निकला हुआ है, DVT का निकला हुआ है, CSIR का निकला हुआ है, ठीक है ना। तो ये काफ़ी सारे फॉर्म निकले हुए हैं, बट फोकस करो इस समय एक चीज़ पर, क्योंकि देखो तीनों का पैटर्न अलग होता है। जो आपका DVT होता है, आपका DVT थोड़ा सा इजी होता है CSIR level से, और ASRB तुम्हारा जो है काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट में चला जाता है, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट उसका जो एग्ज़ाम होता है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब डिफरेंट ही पेपर आता है, ठीक है। तो उस पेपर की आप तैयारी ना करके आपको फोकस करो CSIR पे, क्योंकि अगर आप CSIR पे फोकस करोगे तो DVT आपका उसी में हो जाएगा, ठीक है ना। DVT आपका उसी में हो जाएगा जब आप CSIR की तैयारी करोगे। और छोटी छोटी बातें यहाँ पर जो मैं बातें बताते रहता हूँ उसको डायरी में नोट कर लिया करो, ठीक है ना।
चलो फिर आज के लेक्चर पर बढ़ते हैं और I hope आपको थोड़ा बहुत अब अच्छा फील हो रहा होगा, बट इग्नोर करना सीखो, ठीक है ना। इग्नोर करना सीखो जो आपके लिए निगेटिविटी बनना है। कोई भी अगर आपके लिए निगेटिविटी शो कर रहा है तो उसको इग्नोर करो, कोई भी हो वो, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं सेल ऑर्गेनल। Cell organelles क्या होते हैं? तो देखो आपको पता होना चाहिए कि आपका जो शरीर है, आपकी जो बॉडी है वो सेल से मिलकर के बना हुआ होता है, ठीक है ना। आपकी जो बॉडी है वो सेल से मिलकर के बनी हुई होती है, बट इस सेल के अंदर भी आपको ऑर्गेनल्स मिलेंगे जो सेपरेटली फंक्शन करते हैं, ठीक है ना। सेपरेटली फंक्शन करते हैं इस सेल के लिए। कोई इस सेल के लिए एनर्जी प्रोवाइड कराता है, कोई इस सेल के लिए प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है, कोई इस सेल के लिए सेल साइकिल में हेल्प करवाएगा, कोई इस सेल साइकिल के लिए प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा, ठीक है ना। तो काफ़ी काफ़ी डिफरेंट आपके जो है सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, ठीक है ना, जो सेल्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो इन ऑर्गेनल्स को ही हमें पढ़ना है, इन ऑर्गेनल्स के बारे में ही आज हमें अपनी जो है <coughs> अपनी क्लास वो आगे बढ़ानी है, ठीक है ना। तो देखो मैंने वैसे तो आपको पहले ही बता रखा है कि आपका एक सेल में कौन कौन से ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, बट मैं आपको दोबारा बता देता हूँ यहाँ पर। तो जो सेल्स का माइंड होता है, जो सेल का माइंड होता है जिसको न्यूक्लियस बोल देते हैं, हम इसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस बोलते हैं। ये पार्ट आपको न्यूक्लियस का चमक रहा होगा, ठीक है ना, ये पार्ट आपको न्यूक्लियस का चमक रहा होगा। फिर इसी के अंदर आपका न्यूक्लियोलस होता है, ठीक है ना, न्यूक्लियोलस होता है। क्या होता है न्यूक्लियोलस? हम सेपरेटली वन बाय वन जितने भी यहाँ पर आपके ऑर्गेनल आते हैं उनकी चर्चा करेंगे, ठीक है ना, उनकी चर्चा करने वाले हैं। फिर इसके बाद इसी से ही लगी हुई होती है आपकी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसी से ही लगी हुई होती है, ठीक है ना, ये होती है आपकी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब ये भी आपकी दो प्रकार की होती है, एक होती है आपकी RER यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंड एक दूसरी होती है आपकी SER, ठीक है ना। कौन सी होती है? SER, ठीक है। तो सबसे पहले आपका RER का फॉर्मेशन होता है और इस RER से ही आपका SER का फॉर्मेशन होता है। दोनों में डिफरेंस क्या है हम आगे बात करने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> फिर इसके बाद आपकी बनती है गोल्जी बॉडी, ठीक है ना। इसके बाद क्या बनेगी आपकी, इसके बाद बनेगी आपकी गोल्जी बॉडी का निर्माण होने वाला है। SER से ही आपका निर्माण होता है गोल्जी बॉडी का, ठीक है ना। SER से ही निर्माण होता है गोल्जी बॉडी का। गोल्जी बॉडी के बाद आपके वेसिकल्स वगैरह बनते हैं, और कभी कभी ऐसा होता है कि इस गोल्जी बॉडी से ही आपका निर्माण होगा फिर लाइसोसोम्स का। किसका निर्माण होगा? लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन होने वाला है, ठीक है ना।
इसके बाद यहाँ पर परऑक्सीसोम्स भी होते हैं, ग्लाइऑक्सीसोम्स भी होते हैं, जो कि इन्होंने मेंशन नहीं कर रखे हैं, बट हम पढ़ेंगे, हम सेपरेटली पढ़ेंगे कि परऑक्सीसोम्स क्या होता है, एंडोसोम्स क्या होते हैं, ग्लाइऑक्सीसोम्स क्या होते हैं, क्योंकि उनको पढ़ना भी बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। तो हम सेपरेटली पढ़ेंगे। हम यहाँ पर पूरा पढ़ेंगे कि RER क्या होता है, SER क्या होता है, गोल्जी बॉडी क्या होता है, ठीक है ना। इसके बाद आपका एनर्जी सोर्स के लिए माइटोकॉन्ड्रिया आ जाता है सेल के अंदर, ठीक है ना, ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है। इसके बाद माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट्स एंड आपका एक्टिन फिलामेंट्स, ये क्या होते हैं, ये आपके साइटोस्केलेटन होते हैं। हम साइटोस्केलेटन को भी देखने वाले हैं। जब हम सेल ऑर्गेनल कंप्लीट कर लेंगे, इसके बाद हम देखेंगे सेल का जो साइटोस्केलेटन है वो क्या होता है। देखो अब आपको यहाँ पर ER दिख रही होगी, यहाँ पर आपको माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहे होंगे, सेंट्रियोल्स दिख रहे होंगे। तो ये किस प्रकार से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं या फिर किस प्रकार से एक जगह स्थिर रहते हैं, तो इसके लिए जिम्मेदार होता है साइटोस्केलेटन, ठीक है ना। इसके लिए कौन जिम्मेदार होता है, साइटोस्केलेटन जिम्मेदार होता है, जो कि इनको एक प्लेस प्रोवाइड करता है, इनको एक वे प्रोवाइड करता है, रोड मैप प्रोवाइड करता है, जिससे एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हो, ठीक है ना। तो हम साइटोस्केलेटन को सेल ऑर्गेनल्स के बाद में पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। इसके बाद हम एंडोसाइटोसिस एंड आपका एक्सोसाइटोसिस पढ़ेंगे। उसके बाद हम सेल साइकिल के लिए चलेंगे, ठीक है। <clears throat> हो सकता है ये आजकल में आपका सेल ऑर्गेनल ख़त्म हो जाए, ठीक है ना। मैं कोशिश करूँगा कि सेल ऑर्गेनल्स मैं आपका आजकल में ही ख़त्म कर दूँ, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि प्रोटोप्लाज्म होता है। प्रोटोप्लाज्म अब हम दो प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं प्रोटोप्लाज्म को। एक कह सकते हैं कि साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म, और दूसरा होता है आपका न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है ना। ये जो न्यूक्लियोप्लाज्म होता है ये होता है इस न्यूक्लियस के अंदर। कहाँ पर पाया जाएगा न्यूक्लियोप्लाज्म? न्यूक्लियस के अंदर। जबकि जो आपका साइटोप्लाज्म पाया जाता है जो न्यूक्लियस के बाहर का एनवायरनमेंट रहता है, ठीक है ना। इस न्यूक्लियस से लेकर के और आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक के एनवायरनमेंट, ये जो एनवायरनमेंट है इसको आपका बोलते हैं साइटोप्लाज्म, ठीक है ना। इसको क्या बोलेंगे, ये सारा का सारा कैसा चमक रहा है यहाँ पर, ये जो आपका फ्लूइड नेचर का होता है, तो ये होता है आपका साइटोप्लाज्म, ठीक है ना। इसके बाद आपको डॉट डॉट टाइप के चमक रहे होंगे, ये होते हैं आपके राइबोसोम्स, ठीक है ना। ये क्या है, आपके राइबोसोम्स हैं, ठीक है। और एक्चुअली ये कौन सी सेल्स है, ये आपकी एनिमल सेल्स है, ठीक है ना। ये कौन सी सेल आपकी एनिमल सेल्स है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि animal cell, plant cell and आपके बैक्टीरियल सेल, इनमें क्या डिफ्रेंशिएट होता है, ठीक है ना, इनमें क्या डिफ्रेंशिएशन होता है। तो देखो मैंने कैसे बताया, क्योंकि यहाँ पर आपके सेंट्रोसोम्स पाए जाते हैं, ठीक है ना। सेंट्रोसोम्स पाए जाते हैं जो कि सेंट्रियोल का निर्माण करते हैं, और ये सेंट्रियोल जो होते हैं आपके सेल डिवीजन जब होता है तब हेल्प करते हैं, ठीक है ना। तो ये केवल और केवल कहाँ पर पाए जाते हैं, एनिमल में पाए जाते हैं। अगर ये आपकी प्लांट सेल होती है तो पहली बात ये नहीं पाई जाती, यहाँ पर एक बड़ा सा वैक्यूल पाया जाता है। यहाँ पर क्या पाया जाता, सॉरी, यहाँ पर आपका एक बड़ा सा वैक्यूल पाया जाता है, ठीक है ना। तो उस वैक्यूल से ही आपका जो है प्लांट की पहचान होने वाली थी, बट यहाँ पर आपका वैक्यूल्स नहीं पाया जा रहा। इसके बाद प्लांट सेल होती है तो यहाँ पर आपका प्लास्टिड पाए जाते हैं, ठीक है ना। क्या पाए जाते हैं? प्लास्टिड पाए जाते हैं, जिनको हम तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है ना। जिनको हम तीन भागों में बांटते हैं, कौन कौन से? एक तो होता है आपका ल्यूकोप्लास्ट, एक तो होता है ल्यूकोप्लास्ट, दूसरा होता है आपका क्रोमोप्लास्ट, दूसरा होता है कौन सा? क्रोमोप्लास्ट, एंड तीसरा होता है आपका क्लोरोप्लास्ट, ठीक है ना, क्लोरोप्लास्ट। हम आगे डिटेल में देखने वाले हैं कि क्या क्या इनकी कहानी होती है। ल्यूकोप्लास्ट जो होता है, जो आपका ल्यूकोप्लास्ट होता है वो स्टोरेज का काम करता है, ठीक है ना। आपके जितने भी एनर्जी स्टोर वगैरह हो रही है, ठीक है ना, कार्बोहाइड्रेट वगैरह स्टोर होते हैं, वो ल्यूकोप्लास्ट में होते हैं। क्रोमोप्लास्ट क्या काम करता है कि कलर प्रोवाइड करता है, जैसे कि फूल की पत्तियां, कोई भी फल होता है, वे जब पकते हैं, ठीक है ना, फल पकते हैं एक से दूसरे कलर में चेंज होते हैं, तब वहाँ पर क्रोमोप्लास्ट पाया जाता है। जो पत्तियाँ होती हैं उनमें क्लोरोफिल होता है, ठीक है ना, क्योंकि वे ग्रीन कलर की रखती है, जिसमें हम पढ़ेंगे थाइलोकोइड क्या होता है, आपका स्टोमा क्या होता है, ठीक है ना, ग्रेना क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पर मैंने आपको केवल एक बेसिक बताया है, ठीक है ना, <clears throat> मैंने आपको बेसिक बताया, ठीक है, क्योंकि देखो बेसिक बताना भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक टेक्निक आती है जिसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन, जिसको क्या बोलते हैं? सेंट्रीफ्यूगेशन बोलते हैं, ठीक है ना। आपकी पैथोलॉजी लैब में या फिर जितनी भी आपकी लैब होती है, जहाँ पर आपको जो है किसी सेल में से कुछ सेपरेट करना होता है, कुछ सेपरेशन करना होता है by the help of physical, ठीक है ना, तो वहाँ पर आपको सेंट्रीफ्यूगेशन करना पड़ता है। वहाँ पर क्या करना पड़ता है आपको? सेंट्रीफ्यूगेशन करता है। इसकी डेफिनेशन है, biological centrifugation is a process that use centrifugal force. यहाँ पर कौन सी फोर्स लगती है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है, to separate and purify mixture of biological particle in a liquid medium. कहने का मतलब यह है कि मान लो आपके पास कोई ब्लड है, ठीक है ना, आपके पास कोई ब्लड है, इसको हम एक ट्यूब में रखेंगे, एक टेस्ट ट्यूब में रखेंगे, ठीक है ना। ये आपका ब्लड भरा हुआ है, ये आपका क्या भरा हुआ है, इसमें ब्लड भरा हुआ है। और आपको पता होगा ब्लड में आपके काफ़ी सारे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि ब्लड में ही आपके प्लाज्मा पाया जाएगा, ठीक है ना। ब्लड में क्या पाया जाएगा आपका? प्लाज्मा पाया जाएगा। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल्स पाई जाती हैं, जैसे कि WBC है, आपका RBC है, ठीक है ना, प्लेटलेट वगैरह है। इसके बाद आपका सीरम पाया जाता है इसी में, ठीक है ना। यहाँ पर मैं ब्लड की बात कर रहा हूँ, एक ब्लड को लेकर के चल रहा हूँ, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर इन सेल्स को अलग करना है, सीरम को अलग करना है, तो अब ये किस प्रकार से हो सकते हैं, तो इनके लिए हम यूज करते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन का, ठीक है ना। इसके लिए हम यूज करते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन का। तो एक एप्लीकेशन तो ये हो गई। अब इसके बाद अगर हमारे पास कोई सेल है, <clears throat> ठीक है। कोई आरबीसी सेल है, मान लो आपका आरबीसी सेल है। अब इस आरबीसी सेल के अंदर भी आपका काफ़ी कुछ पाया जाता है, जैसे कि आपकी प्रोटीन पाई जाती है डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है ना। क्या क्या पाई जा रही है, प्रोटीन पाए जा रहे हैं, आपके ऑर्गेनल्स पाए जा रहे हैं, ठीक है ना। क्या पाए जा रहे हैं, ऑर्गेनल्स पाए जा रहे हैं। जिन ऑर्गेनल्स को अगर मान लो यहाँ पर हमें ऑर्गेनल्स को अलग करना हो, जैसे कि आपके माइटोकॉन्ड्रिया, आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, साइटोस्केलेटन, ठीक है ना, इनको अलग करना है, तब भी आपका सेंट्रीफ्यूगेशन करना पड़ेगा। अभी सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक क्या होती है, तो यहाँ पर जिस भी मीडियम को हमको सेपरेट करना है तो उस मीडियम को एक टेस्ट ट्यूब में ले लेते हैं, ठीक है ना, एक टेस्ट ट्यूब में ले लेते हैं। ये एक मशीन होती है, यहाँ पर ये रोटेट होती है, गोल गोल घूमती है, ठीक है ना, गोल गोल घूमती है। और ये इसके जो मेथड होता है <clears throat> वो क्या होता है, वो ग्रेविटेशनल फोर्स के थ्रू ये जितनी तेज़ी से आप इसको घुमाओगे उस तेज़ी के अनुसार जो जितना भी इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा उसके अकॉर्डिंग ये किसी भी सेल के ऑर्गेनल्स को या फिर जिसके लिए भी हम करवा रहे हैं, ठीक है ना, जिसके लिए भी हम यूज कर रहे हैं, उसको जो है सेडिमेंट कर देगी, उसको नीचे बैठा देगी, ठीक है ना, उसको क्या करेगी, नीचे बैठा देगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर it is a key technique for isolation and analysis the cells, subcellular fraction, super molecule complex and isolated macromolecule such as protein and nucleic acid, ठीक है ना। <clears throat> तो अब देखो, अब यहाँ पर अलग अलग बात होती है, सबका अलग अलग जो है, सबको अलग अलग सेपरेट करने के लिए यहाँ पर फंक्शन होते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं, अब अगर हमको ये मशीन चलानी होती है तो इस मशीन को चलाते हैं हम आरपीएम के हिसाब से। इस मशीन को कैसे चलाते हैं, आरपीएम के हिसाब से चलाते हैं, ठीक है ना। इसकी फुल फॉर्म होती है round per minute, round per minute, यानी कि एक मिनट में ये कितनी बार रोटेट कर सकती है, एक मिनट में कितनी बार ये रोटेट कर सकती है। हो सकता है एक मिनट में ये 1000 1K बार आपका जो है रोटेट कर सके, या फिर 50K 50,000 बार आपका रोटेट कर सके, ठीक ना, RPM, ठीक है। इसके बाद हो सकता है कि ये आपकी 1 लाख बार आपका जो है आपका एक मिनट में 1 लाख बार रोटेट कर सके, ठीक है ना। एक मिनट में कितनी बार रोटेट करे, इतने RPM ये जो है रोटेट करे, ठीक है ना। या फिर हो सकता है आपका 6 लाख, यहाँ पर कितना हो सकता है, 6 लाख जो है एक मिनट में रोटेट कर लें। तो उसी के अकॉर्डिंग हम जो है अलग अलग सेल को जो है आइसोलेट करते हैं, अलग अलग सेल को आइसोलेट करते हैं। अब देखो जैसे कि यहाँ पर मैं आपको कुछ बताता हूँ, ये देखो हमने कोई सेल्स ली, तो देखो होमोजिनाइजेशन क्या होता है। होमोजिनाइजेशन मतलब होता है कि आपका कोई एक ही प्रकार का मटेरियल है, ठीक है ना, वो टिश्यू हो सकता है, वो कोई लिक्विड हो सकता है, ठीक है। अब मगर हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बायोलॉजिकल की, ठीक है ना। यहाँ पर हम बायोलॉजिकल की बात कर रहे हैं, उसमें भी हम एक सेल के अंदर बात करनी है और सेल के अंदर भी हमें ऑर्गेनल को सेपरेट करना है। किसको सेपरेट करना है? ऑर्गेनल्स को सेपरेट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक हमारे पास होमोजेनाइज मिक्सचर था, ठीक है ना, होमोजेनाइज मिक्सचर था जिसमें एक ही प्रकार की सेल्स पाई जाती है, ठीक है ना, जिसमें क्या होता है, एक ही प्रकार की सेल्स पाई जाती। अब इस होमोजेनाइज मिक्सचर को, होमोजेनाइनेटेड को हमने जब आपका 1000 G मतलब ग्रेविटेशनल, या फिर हम इसको RPM भी बोल सकते हैं, इसको क्या बोल सकते हैं, R भी बोल सकते हैं, RPM भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर G का मतलब होता है ग्रेविटेशनल। जब हम इस मिक्सचर को, ये टेस्ट ट्यूब है, ठीक है ना, ये क्या है आपकी टेस्ट ट्यूब है। अब इस टेस्ट ट्यूब को हम सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में रख देंगे। किस में रखेंगे? सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में रखेंगे। जोन सी मशीन आपने ये वाली देखी है, ठीक है ना, यहाँ पर रखेंगे। कितनी देर के लिए? 10 मिनट के लिए रखेंगे, ठीक है ना, 10 मिनट के लिए रखेंगे। और इसमें टाइमिंग सेट कर देते हैं और ग्रेविटेशनल सेट कर देते हैं, ठीक है ना। ऑटोमेटिक मशीन आती है काफ़ी हाईटेक, मैंने तो खुद यूज की है, ठीक है ना। वहाँ पर हम क्या करते थे, आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे ना, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को सेपरेट करते थे, ठीक है ना। हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सेपरेशन के लिए यूज करते थे। तो ये मैंने आपने किया है माइक्रोबायोलॉजी लैब में। उसके बाद मैंने जो हम पैथोलॉजी लैब में करते थे, वहाँ पर हम सीरम के लिए करते थे, ठीक है ना। आपके जो भी आपके सीरम था, सीरम को कलेक्ट करने के लिए करते थे। तो सीरम को कलेक्ट करने के लिए आपका 100 RPM पे ही हो जाता है, ठीक है ना। 100 RPM पे 1 मिनट के लिए हो जाता था। और जो हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए करते थे तो वो 15 मिनट के लिए करते थे। 15 मिनट के लिए आपका 1000 RPM पे, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस खाली याद क्या रखना आपको कि अगर यहाँ पर आप 1000 ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर 1000 RPM पे 10 मिनट के लिए चला रहे हैं, 10 मिनट के लिए चलाएंगे अपनी मशीन को, इस जो आपकी टेस्ट ट्यूब है, इस टेस्ट ट्यूब को हम सेंट्रीफ्यूगेशन में रख देंगे, ठीक है ना। तो 1000 G पे, 1000 G पर 10 मिनट के लिए चलाएंगे तो आपका देखो अब दो चीज़ होती है, दो चीज़ होती है उसको समझो, ठीक है ना। दो चीज़ होती है उसको समझो कि मान लो आपकी कोई भी एक टेस्ट ट्यूब होने वाली है, ये टेस्ट ट्यूब है, ठीक है ना, ये क्या है, टेस्ट ट्यूब है, ठीक है। इसमें आपने कोई सा भी मटेरियल भरा हुआ था यहाँ तक, मतलब ये मटेरियल आपका कोई सा भी भरा हुआ है। जब इसको सेंट्रीफ्यूगेशन में करोगे, जब इसको आप सेंट्रीफ्यूज करोगे तो अब आपको दो चीज़ मिलेगी, दो चीज़ मिलेगी। दो चीज़ क्या होगी, एक तो होगा आपका पैलेट, ठीक है ना, एक होगा पैलेट, पैलेट होगा एक। दूसरा क्या होने वाला है, दूसरा होने वाला आपका सुपरनेटेड, ठीक है ना। दूसरा क्या होगा, दूसरा होगा आपका सुपरनेटेड। अब ये पैलेट क्या बला होती है, <clears throat> तो देखो जो आपका नीचे जितना भी हैवी मटेरियल होता है ना, वो नीचे सरफेस पर चिपक जाता है, जम जाता है, ठीक है ना। वो क्या होगा आपका, जम जाएगा। तो इस इतने हिस्से को जो आपका जम चुका है, जो आपका जो है अलग हो चुका है, इसको बोलेंगे हम पैलेट। इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलते हैं हम पैलेट, ठीक है ना, इसको बोलेंगे हम पैलेट। जबकि जो आपका जो ऊपर का हिस्सा है, जो ऊपर का हिस्सा बोलते हैं होता है, इसको बोलते हैं हम सुपरनेटेड। इसको क्या बोलेंगे हम, सुपरनेटेड इसको बोला जाता है, ठीक है ना, सुपरनेटेड इसको बोला जाता है। तो आपको इतनी बात याद रखनी है। तो अब देखो यहाँ पर क्या काम किया हमने, यहाँ पर जब हमने इस वाली टेस्ट ट्यूब को, जो आपके दूसरे नंबर की ये टेस्ट ट्यूब है, इसको सेंट्रीफ्यूगेशन पे रखा, वो भी 1000 के लिए, 1000 RPM पे 10 मिनट के लिए रखा। तो ये जो हमारा ऊपर का भाग है, ये जो भाग है, इसको बोलेंगे क्या, सुपरनेटेड, इसको बोलेंगे सुपरनेटेड। एंड जो आपका ये नीचे वाला पार्ट है, जो आपका ये नीचे वाला पार्ट है, इसको बोलेंगे हम पैलेट, इसको क्या बोलेंगे, पैलेट। तो यहाँ पर याद रख लेना 1000, जब 1000 RPM पे आप करोगे तो जितने भी आपके हैवी हैवी ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है ना, जितने भी आपके हैवी ऑर्गेनल्स हैं जिनका मोलिकुलर वेट हाई है, तो सबसे पहले आपके वे सेडिमेंट होंगे, वे पैलेट में आएंगे। जैसे कि आपका हैवी क्या क्या है, एक तो आपका न्यूक्लियस हैवी है या फिर सेलुलर डेब्रिस होती है, ठीक है ना, सेलुलर डेब्रिस या फिर आपका न्यूक्लियस जो है हैवी होता है, तो वे सबसे पहले आपके पैलेट में आकर के जुड़ जाते हैं, ठीक है ना, पैलेट में आकर के जुड़ जाते हैं। फिर इसके बाद क्या होता है, इसके बाद देखो अभी हमें मान लो हमें ना ही हमें न्यूक्लियाई चाहिए था, ना ही हमें डेब्रिस चाहिए था, हमें कुछ और ही चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो आपका सुपरनेटेड है, जो आपका सुपरनेटेड है, इसे किसी दूसरी टेस्ट ट्यूब में हम जो है ट्रांसफ़र कर लेंगे, ठीक है ना, इसे किसी दूसरी टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसको हम, ये आपकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, नियर बाई वैल्यू है, ठीक है ना, ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये नियर बाई वैल्यू है, इतना भी याद रख लेना। फिर इसको हम 20,000 RPM पे चलाएंगे, ठीक ना। यहाँ पर हमने क्या ट्रांसफ़र किया याद रख लेना, यहाँ पर हमने केवल और केवल आपका सुपरनेटेड, जो आपका सुपरनेटेड है, सुपरनेटेड को ट्रांसफ़र किया है, ठीक है ना। यहाँ पर हमने सुपरनेटेड को ट्रांसफ़र किया है, ठीक है ना, क्योंकि हमें ना ही न्यूक्लियाई चाहिए था, ना ही हमें न्यूक्लियस चाहिए था, ना ही हमें सेलुलर डेब्रिस चाहिए थी अपने एक्सपेरिमेंट के लिए, हमें कुछ और ही चाहिए था। तो यहाँ पर जब हमने सुपरनेटेड को दोबारा से किसी दूसरे टेस्ट ट्यूब में आपका अप्लाई किया, ठीक है ना, अप्लाई किया, दूसरे टेस्ट ट्यूब में लिया, फिर इसको हम सेंट्रीफ्यूगेशन दोबारा से करेंगे, फिर इस टेस्ट ट्यूब को हम सेंट्रीफ्यूगेशन दोबारा से करेंगे, और जो सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे वो करेंगे हम 20,000 जी पर, ठीक है ना, कितने पर, 20,000 जी पर, जी फॉर ग्रेविटेशनल, या फिर हम इसको कह सकते हैं 20,000 RPM, ठीक है ना, 20,000 RPM भी इसको बोल सकते हैं। इसके बाद ये हम करेंगे 15 मिनट के लिए, ठीक है ना। ये हम कब तक के लिए करेंगे, 15 मिनट के लिए, क्योंकि हमें जो है अब न्यूक्लाई एंड सेलुलर डेब्रिस से भी कोई हल्का मटेरियल चाहिए, ठीक है ना, इससे भी हल्का मटेरियल चाहिए। तो यहाँ पर भी हमारे दो रिजल्ट आने वाले हैं। जब हमारी 15 मिनट के बाद 20,000 जी पूरे हो जाएंगे, तब उसके बाद क्या होने वाला है, तब हमारे पास दो आपके जो है रिजल्ट आने वाले हैं। ऊपर का जो मटेरियल रहेगा इसको बोलेंगे सुपरनेटेड, और जो आपके सबसे नीचे का मटेरियल होगा, इसको बोलेंगे पैलेट। यहाँ पर क्या मिलने वाला है वो इम्पोर्टेंट है। जब आप 20,000 जी पर 15 मिनट के लिए घुमाते हैं तो तब आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिलते हैं एंड क्लोरोप्लास्ट मिलता है, ठीक है ना। क्या क्या मिलता है, माइटोकॉन्ड्रिया मिलेंगे एंड आपका क्लोरोप्लास्ट मिलेंगे। ये दोनों के दोनों कैसे हैं, डबल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है ना। ये कैसे हैं, डबल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स है। इसके साथ साथ आपको लाइसोसोम्स मिलता है एंड परऑक्सीसोम्स मिलता है, ठीक है ना। लाइसोसोम्स मिलेगा एंड आपका परऑक्सीसोम्स मिलेगा। बट हमारे जो है ये डिजायर जो हमें चाहिए था, हमारे मान लो ये भी हमें नहीं चाहिए थे, ये भी हमें नहीं चाहिए थे, तो इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम ये जो हमारा सुपर नेटेड है, ये जो हमारा सुपर नेटेड है, क्योंकि हमें अब इससे भी हल्के चाहिए थे, जो माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, आपका लाइसोसोम्स एंड परऑक्सीसोम्स हैं, हमें कुछ इससे भी हल्के जो है आपके ऑर्गेनल्स चाहिए, ठीक है ना। याद रख लेना ये आपके हैवियर ऑर्गेनल्स होते हैं, ठीक है ना, ये हैवियर ऑर्गेनल्स होते हैं। बट हमको इससे भी ज़्यादा हल्के आपके क्या चाहिए, इससे भी ज़्यादा हल्के ऑर्गेनल्स चाहिए। तो हम फिर दोबारा से सुपर नेटेड को लेंगे, फिर इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे, ट्रांसफ़र करने के बाद फिर इसको हम सेंट्रीफ्यूज करेंगे। सेंट्रीफ्यूज मतलब सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे, इसका क्या करेंगे, सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे। एक्चुअली हमें ईच स्टेप पर सेंट्रीफ्यूगेशन करना पड़ेगा, ठीक है ना, सेंट्रीफ्यूगेशन करना पड़ेगा। कभी भी ऐसा नहीं होता कि हम डायरेक्ट यहाँ से उठ करके यहाँ के लिए इसको सेंट्रीफ्यूज करें। अगर ऐसा करोगे तो आपको सही रिजल्ट नहीं मिलने वाला, आपको सही रिजल्ट नहीं मिलने वाला है कभी भी। तो यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप जो है आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारा जो है, जब हमने 20,000 जी के लिए 15 मिनट के लिए कर रहे थे, तब हमारा माइटोकॉन्ड्रिया मिला, हमें क्लोरोप्लास्ट मिला, लाइसोसोम्स मिला एंड परऑक्सीसोम्स मिला, ठीक है ना, ये ऑर्गेनल्स मिल गए। इसके बाद हमने टाइमिंग बढ़ा दिया, 60 मिनट कर दिया, और अब हमने करा 1 लैक्स जी, यानी कि 1 लैक्स आपके क्या कर दिया है यहाँ पर RPM कर दिया है, यहाँ पर क्या कर दिया है RPM कर दिया है, ठीक है ना, राउंड पर मिनट, इतने राउंड पर मिनट में इतनी बार ये घूमने वाला है। तो अब जो इससे हल्के थे माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, लाइसोसोम्स, परऑक्सीसोम्स से जो हल्के थे, अब वे यहाँ पर क्या होंगे, अब वे पैलेट में आ जाएंगे। यहाँ पर भी दो भाग बनाएगा, ये ऊपर वाला भाग क्या बनेगा, सुपर नेटेड बनेगा, सुपर नेटेड बनेगा एंड नीचे वाला भाग क्या बनने वाला आपका पैलेट बनने वाला है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको मोस्टली देखने को क्या मिलेगा, जितने भी आपके सिंगल, याद रख लेना, जितने भी आपके सिंगल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है ना, सिंगल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स हैं, वे आपको मिलने वाले हैं, ठीक है ना, वे आपको मिलने वाले हैं। बट हमें उनकी भी डिजायरेबल नहीं थी, हमें वे भी नहीं चाहिए थे, हमें उनसे भी हल्का कुछ चाहिए, ठीक है ना, उनसे हल्का कुछ चाहिए। तो हमने क्या काम किया, अब इसका दोबारा से सुपरनेटेड लेंगे, सुपरनेटेड लेकर के हमने दूसरी टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफ़र करा। अब हमने इसको 1.5 लाख जी कर दिया 3 घंटे के लिए, ठीक है ना, 1.5 लाख जी कर दिया इसका, यानी कि 1.5 लाख RPM कर दी इसकी 3 आर के लिए। तो अब हमें फिर दोबारा से दो कंडीशन मिलेंगी, एक आपका सुपरनेटेड होगा, दूसरा क्या होने वाला, दूसरा होने वाला आपका पैलेट, ठीक है ना, दूसरा क्या होने वाला है यहाँ पर, पैलेट होने वाला है। अब यहाँ पर जब आप 1.5 लाख के लिए करेंगे, जब आप 1.5 लाख के लिए करोगे तब आपको राइबोसोम्स मिलेंगे, ठीक है ना, तब आपको राइबोसोम्स मिलेंगे। एक्चुअली सेंट्रीफ्यूगेशन आपके काफ़ी सारे टाइप के होते हैं, ठीक है ना, जैसे कि सिंपल आपका सिंपल हो जाएगा, simple centrifugation, middle centrifugation, ultra centrifugation. तो जो आपका याद रख लेना, जो आपका 1 लाख से ऊपर का होता है, 1 लाख से ऊपर का होता है, इसको बोलते हैं हम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन। इसको क्या बोलते हैं हम, अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन। और जो आपका स्वेडवर्क साहब थे, उन्होंने राइबोसोम्स के जो है राइबोसोम्स को सेपरेट किया था, ठीक है ना, राइबोसोम्स को सेपरेट किया था। तो उन्होंने ही इस अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन को डिस्कवर किया था, ठीक है ना, उन्होंने ही इस अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन को डिस्कवर किया था। और यहाँ पर वे कितने मतलब उन पे कितना ग्रेविटेशनल लग रहा है उसी के अकॉर्डिंग उन्होंने एक यूनिट दी थी जिसको बोला गया था स्वेडवर्क, जिसको क्या बोला गया था, स्वेडवर्क बोला गया था, ठीक है ना, स्वेडवर्क। इसलिए आप देखते हो जब हम राइबोसोम्स का क्लासिफिकेशन करते हैं, आपको पता होगा कि राइबोसोम्स में प्रोटीन एंड आपका आरएनए से मिलकर के बनी हुई होती है, ठीक है ना, लार्ज मेम्ब्रेन होती है एक स्मॉल, ठीक है। चलो हम आगे बात करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम राइबोसोम्स को आगे देखने वाले हैं। तो इतनी बात समझ में आ गई आपको, ये बात याद रखनी पड़ेगी कि आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि मान लो आपको बोला जाएगा एग्जाम में कि आपको पूरा का पूरा 4 नंबर में क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, इसलिए मैंने यहाँ पर इतना ज़्यादा टाइम लगाया है। आपको एक कोई लंबा सा भाषण दे दिया जाएगा, उसके बाद बोला जाएगा कि मान लो आपके जो है किसी भी सेंट्रीफ्यूज, जो आपके सेंट्रीफ्यूज ट्यूब है उसको 15,000 से लेकर के 20,000 या तो RPM दे देगा या फिर जी दे देगा। 20,000 RPM या फिर जी पर 10 मिनट या फिर 15 मिनट, 10 मिनट या फिर आपका 15 मिनट, क्योंकि मैंने बताया है यहाँ पर जो है ये एक मतलब एग्जैक्ट नहीं है, यहाँ पर ये नियर बाई वैल्यू है, ठीक है ना, कैसी है, नियर बाई वैल्यू है। और यहाँ पर आपको नियर बाई वैल्यू ही दी जाती है, कभी भी एग्जैक्ट वैल्यू आपको नहीं दी जाती है। तो इसमें आपसे पूछ लेगा कि बताइए आपको पैलेट में क्या मिलने वाला है, ठीक है ना। अगर हम वहाँ पर 20,000 जी एंड 10 मिनट का टाइमिंग दे रहे हैं तो बताइए आपको पैलेट में क्या मिलेगा, आपको पैलेट में क्या मिलने वाला है। तो यहाँ पर याद रखना आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट मिलेगा, लाइसोसोम्स मिलेगा एंड परऑक्सीसोम्स मिलने वाला है। 1 लाख पर आपको क्या मिलेगा, 1 लाख पर आपको मिलेगा एक्चुअली ये 50,000 से स्टार्ट होता है, ठीक है ना। 50,000 से लेकर के 1 लाख तक आपको क्या मिलने वाले हैं, सिंगल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल मिलने वाले हैं। सिंगल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल कौन से होते हैं मैंने आपको बता रखा है, ठीक है ना, मैंने आपको बता रखा है। इसके बाद जो राइबोसोम्स होता है आपको भी पता होगा, ये मेम्ब्रेन लेस होता है। ये कैसा होता है, मेम्ब्रेन लेस होता है। और इसका जो साइज होता है वो आपका काफ़ी छोटा होता है, काफ़ी छोटा होता है। मॉलिक्यूलर वेट भी इसका मतलब काफ़ी छोटा होगा, तभी तो ये आपका 1.5 लाख पे मिला। कभी कभी 1.5 लाख पर भी नहीं मिलता, 1.5 लाख से भी थोड़ा आगे जाना पड़ता है, ठीक है ना। 2 लाख जी तक आपको जाना पड़ता है, ठीक है ना, 2 लाख जी तक आपको जाना पड़ता है। तो आप डिफरेंट डिफरेंट बुक में डिफरेंट डिफरेंट इनका जो है क्या देखने वाले हो, जी देखने वाले हो, टाइमिंग देखने वाले हो, तो कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि ये हमेशा नियर बाई वैल्यू होती है। क्योंकि अगर आप एक स्टैंडर्ड बुक को देखोगे, मान लो आपने 4 स्टैंडर्ड बुक रखी थी, ठीक है ना, चारों स्टैंडर्ड बुक आपने थोड़ी रेंज जो है घटा बढ़ा देंगी, तभी तो भी एक दूसरे से अलग लगेंगे, ठीक है ना, बट रेंज यही होती है, इसी के आसपास आपका होता है, ठीक है ना। देखो यहाँ पर क्या होता है, क्या हो रहा था कि सेंट्रीफ्यूगेशन के लिए हमको जो है ट्रांसफ़र करना पड़ता है 1 बाई 1, ठीक है ना, 1 बाई 1। हम ऐसा नहीं कर सकते कि डायरेक्ट इस पोजीशन पे पहुँच जाएं, या फिर हम ऐसा नहीं कर सकते कि डायरेक्ट इस पोजीशन पे पहुँच जाएं। अगर आप इस पोजीशन पे पहुँचते हो डायरेक्ट तो आपका रिजल्ट कभी भी सही नहीं आता, ठीक है ना। इसलिए जो रिसर्चर होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा टाइमिंग लगाना पड़ता है। कभी कभी ऐसा होता है लैब में आपको 24-24 घंटे देने पड़ते हैं, क्योंकि मैंने खुद ने दिए हैं, ठीक है ना। लैब में हमें टाइमिंग देना पड़ता है, क्यों? क्योंकि काम तो कुछ नहीं होता, बस इसका ही ध्यान रखना पड़ता है कि आपका इतने टाइम में इतना हो रहा है, इतने टाइम में इतना हो रहा है। और एक एक नहीं, कम से कम 100-100 के लिए 100-100 सैंपल हमको बनाने पड़ते थे, ठीक है ना। तो उसमें जो है काफ़ी सारा टाइमिंग चला जाता था, ठीक है ना, काफ़ी सारा आपका टाइमिंग चला जाता था। इसके बाद देखो आपकी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल्स होती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि केवल और केवल हमारे शरीर के अंदर ही आपको 220 प्रकार की सेल मिलने वाली हैं, ठीक है ना। लीवर सेल अलग होगी, किडनी सेल अलग होगी, ठीक है ना। अलग क्या, इसका थोड़ा सा डिफरेंट फंक्शन आ जाता है। जैसे कि न्यूरॉन सेल अलग है, WBC में 5 प्रकार की सेल है, RBC है। RBC में एक बात याद रख लेना, RBC में आपका न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, ठीक है ना। RBC में क्या नहीं पाया जाता है, न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। एक्चुअली आपसे पूछ लिया जाता है कि बताइए कौन सी ऐसी सेल है जिसमें आपका न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, तो वो है आपकी RBC, ठीक है ना। RBC में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, ना ही न्यूक्लियस पाया जाता है इसमें, ना ही आपका माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, ठीक है ना, ना ही माइटोकॉन्ड्रिया इसमें पाया जाता है। इसके बाद नर्व सेल मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताई थी कि नर्व सेल क्या होते हैं। बैक्टीरिया को मैं आपको माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ा चुका हूँ। प्लांट स्टेम सेल होते हैं, कुछ अमीबॉइड प्रोटियस होते हैं जो कि आपके एक प्रकार के अमीबा होते हैं, ठीक है ना, आपके अमीबा होते हैं, जार्डिया लंबानिया होते हैं। तो काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आपकी सेल्स होते हैं, ठीक है ना। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट की सेल साइज होती है, सेल का साइज होता है, सेल की शेप होती है, ठीक है ना। तो आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी। इसके बाद क्या होता है, देखो अब हम चलते हैं एक इम्पोर्टेंट आपके क्वेश्चन पे जो कि CSIR में पूछ लिया जाता है 2 नंबर में, ठीक है ना, 2 नंबर में पूछ लिया जाता है। अब यहाँ पर आपको कोई सा भी ऑर्गेनल दे देगा, ठीक है ना, कोई सा भी यहाँ पर ऑर्गेनल देने वाला है, कोई सा भी ऑर्गेनल दे देगा, मान लो न्यूक्लियस दे दिया, सेल वॉल दे दी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे दी, तो यहाँ पर आपसे क्या पूछ लिया जाएगा, यहाँ से आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए इस पर्टिकुलर ऑर्गेनल का कौन सा आपका मार्कर होगा, या फिर एंजाइम्स मार्कर बोल देते हैं इनको, ठीक है ना, क्या बोलते हैं इनको, एंजाइम्स मार्कर बोल देते हैं। तो अब आप कहोगे कि सर इतना सब कुछ याद करना है क्या, जैसे कि मैं बोलूँगा लाइसोसोम है तो उसमें LAMP 1 LAMP 2 LAMP 1 LAMP 2 है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज भी है, ठीक है ना। तो मैं अगर आप मुझसे पूछोगे कि सर इतना सारा याद करना है क्या, मैं कहूँगा कि इतना सारा याद नहीं करना, इतना सारा आपको याद नहीं करना। वैसे तो आपको जो है अब जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे ना तो अब आपको खुद पता लगता जाएगा कि कौन से आपके ऑर्गेनल्स में कौन सा एंजाइम्स मिलने वाला है, ठीक है ना। क्योंकि हम डिटेल में बात करेंगे कि मान लो जब हम क्रोमेटिन पढ़ेंगे तो क्रोमेटिन में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपका हिस्टोन प्रोटीन पाई जा रही है, लिंकर प्रोटीन कौन सी होती है, आपकी जो है जो कोर प्रोटीन होती है वे कौन सी होती है, PTM क्या होता है, यहाँ पर आपका TERF क्या होता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ हम पढ़ेंगे। बट फिर भी आप एक काम कर लेना, आप इस जो आपकी ये वाली जो टेबल है इसको मत भूलना, ठीक है ना, इसको कभी भी किसी भी हाल में नहीं भूलने आपके। तो देखो जब हम न्यूक्लियाई की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको एंजाइम्स कौन से मिलेंगे, DNA, RNA, ठीक है ना, ये आपको एंजाइम्स मार्कर मिलने वाले हैं, ठीक है ना, ये आपको एंजाइम्स मार्कर मिलने वाले हैं। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या मिलेंगे, साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज मिलेगा, सक्सिनेज डिहाइड्रोजिनेज मिलेगा, ठीक है ना, ये सक्सिनेट डिहाइड्रोजिनेज एंड आपका साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज, ये आपका TCA cycle के हैं, ठीक है ना, ये TCA cycle के हैं। आपको भी पता होगा जो आपकी TCA cycle होती है वो कहाँ पर होती है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है। जबकि ग्लाइकोलाइसिस साइकिल कहाँ पर होती है, वो आपके जो है साइटोसोल में होती है। जो आपकी ऑक्सीडेज फास्फोरिलेशन चैन है वो भी कहाँ पर मिलने वाली है, वो भी कहाँ पर होगी, आपकी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही होगी, ठीक है ना। तो माइटोकॉन्ड्रिया में कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं, तो इन दो के बारे में आपको कभी नहीं भूलना, ठीक है ना, इन दो के बारे में कभी नहीं भूलना, ये एंजाइम मार्कर है। इसके बाद जो लाइसोसोम्स होता है उसमें बीटा हेक्सो अमीनिडेज होता है, ठीक है ना, जो कि आपका कौन सी डिजीज करता है, टी सैक डिजीज करता है, ठीक है ना। मैंने आपको बता रखा है, आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर क्या होते हैं, जो गैंग्लियोसाइड होते हैं, जो गैंग्लियोसाइड्स होते हैं उनका क्या हो जाता है, वे आपके डीमॉर्फ हो जाते हैं, यानी कि उनका जो है आपका जो है ब्रेकडाउन नहीं हो पाता अगर ये बीटा हेक्सो अमीनिडेज एंजाइम्स ना हो लाइसोसोम्स के अंदर। तो इसके बाद आपका बीटा गैलेक्टोसाइडेज है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज आपका क्या काम करेगा, आपका जो है वो गैलेक्टोज पर काम करेगा। एसिड फास्फेटेज है, ठीक है ना। तो ये आपको एग्जाम्पल इनके याद रखने हैं, ठीक है ना। ये एक प्रकार से मार्कर हैं कि कौन कौन से ये आपका कौन से ऑर्गेनल्स में कौन से एंजाइम्स पाए जाते हैं। यहाँ पर आपको बात याद रखनी है, जो आपका परोक्सिसोम है उसमें आपका कैटेलेज पाया जाएगा, ठीक है ना। उसमें क्या पाया जाएगा, आपका कैटेलेज पाया जाएगा। जो आपका गोल्जी अपरेटस है, गोल्जी अपरेटस में जब हम ग्लाइकोसाइलेशन देखेंगे वहाँ पर हम देखेंगे अल्फा मैनोसाइडेज सेकंड है, गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज है। इसके साथ साथ आपके काफ़ी सारे एंजाइम्स आते हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ जैसे कि गैलनैक एंजाइम्स आ जाता है, एक गैलनैक एंजाइम्स होता है वो आ जाता है आपका, ठीक है ना। तो यहाँ पर बट यहाँ पर जितने नाम लिखे हुए हैं ना ये सब आपको पता होने चाहिए। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के लिए ग्लूकोज 6 फास्फेटेज होता है जो कि आपका ग्लाइकोलाइसिस साइकिल में हेल्प करता है, ठीक है ना, ग्लाइकोलाइसिस साइकिल में हेल्प करता है। साइटोसोल में आपका लैक्टेज डिहाइड्रोजिनेज, और ये लैक्टोज डिहाइड्रोजिनेज आपसे पूछा जा चुका है, ठीक है ना, ये लैक्टोज डिहाइड्रोजिनेज आपसे पूछा जा चुका है। तो इस बार देख लो किसका नंबर लगने वाला है, कौन से एंजाइम मार्कर का नंबर लगने वाला है वो आप देख लो। लगेगा इन्हीं में से, लगेगा इन्हीं में से, इनके अलावा कुछ और नहीं लगने वाला, ठीक है ना। तो आपको कहीं और से भागने की ज़रूरत नहीं है, इनके कुछ याद रखने की कोशिश कर लेना। जैसे कि न्यूक्लियाई का आपका जो है एंजाइम्स या फिर सबस्ट्रेट मार्कर क्या है, डीएनए और आरएनए, ठीक है ना, क्या है, डीएनए एंड आरएनए है, ठीक है ना। या फिर हम हिस्टोन प्रोटीन को ले लें, जो भी आपके जो भी उस पर्टिकुलर ऑर्गेनल में पाया जाएगा, ठीक है ना, जो भी उस पर्टिकुलर ऑर्गेनल में पाया जाएगा और कहीं और नहीं पाया जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे, उस चीज़ का मार्कर बोलेंगे। या फिर वो उस ऑर्गन से आपका उसका फॉर्मेशन हो रहा हो तो वो आपका मार्कर कहलाएगा, ठीक है ना। तो आपको इतनी बात याद रखनी है। माइटोकॉन्ड्रिया में cytochrome C oxidase and succinate dehydrogenase, ठीक है ना, succinate dehydrogenase and cytochrome C oxidase. Lysosomes में आपका बीटा हेक्सोअमिनिडेज है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज है, एसिड फास्फेटेज है, ये तीन है, तीनों को नाम याद रख लेना। एंडोसोम्स क्या होता है, एक्चुअली लाइसोसोम्स से पहले आपका एंडोसोम्स बनता है, ठीक है ना। इस एंडोसोम्स से ही आपका लाइसोसोम्स बनता है। यहाँ पर आपका horse radish peroxidase नाम का जो है एंजाइम्स पाया जाता है, ठीक है ना। फिर इसके बाद पेरोक्सिसोम्स होता है जहाँ पर आपका क्या पाया जाता है, कैटेलेज पाया जाता है, ठीक है ना। ये कैटेलेज क्या करता है, H2O, यहाँ पर H2O2 को वाटर में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है ना, वाटर में कन्वर्ट कर देता है, वाटर में सेपरेट कर देता है। जब हम पेरोक्सिसोम्स देखेंगे तब हम बात करने वाले हैं। इसके बाद गोल्जी अपरेटस, गोल्जी अपरेटस में ग्लाइकोसाइलेशन वगैरह होता है, तो वहाँ पर आपको अल्फा मैनोसाइडेज, सेकंड गैलेक्टोसाइल्स ट्रांसफरेज, ये सब एंजाइम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में आपका ग्लूकोज 6 फॉस्फेटेज मिलता है, साइटोसोल में आपको लैक्टोज डिहाइड्रोजिनेज मिलता है। तो इन चीज़ों को बैठ करके याद करना, ठीक है ना, बैठ करके याद करना या फिर कहीं पर जा रहा हो तब याद कर लेना, बट इस टेबल को मत भूलना। आप अगर आपको देखो बाकी में तैयारी करनी है तो इस टेबल को मत भूलना, इंपॉर्टेंट टेबल है ये, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं, अब हम कुछ फंक्शन पढ़ लेते हैं। अब हम पढ़ेंगे फंक्शन, ठीक है ना। अब हम पर्टिकुलर फंक्शन पढ़ेंगे और देखो यहाँ पर मैं आपको थोड़े से फंक्शन बता रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पर अगर सबसे पहले न्यूक्लियस को लेकर के चलूँगा तो थोड़े से फंक्शन इसके बता दूंगा, बट इसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। इसको क्या करेंगे, हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर क्या है, न्यूक्लियस के अंदर कौन से पोर पाए जा रहे हैं, किस प्रकार से पोर काम करते हैं, न्यूक्लियर एनवेलप क्या होता है, न्यूक्लियर लैमेलिन क्या होती है, न्यूक्लियोलस क्या होता है, वो सब चीज़ आपके लिए जानना जरूरी है। लेकिन एक मोटे तौर पे फंक्शन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो यहाँ पर आपको फंक्शन जानना है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर फंक्शन की बात करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। अपना रिजोल्यूशन थोड़ा इंक्रीज कर लेना, ठीक है ना, रिजोल्यूशन इंक्रीज कर लेना। तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, हम देखते हैं eukaryotic cell genetic instruction are housed in the nucleus and carried out by the ribosomes. यानी कि सबसे पहले हम देख लेते हैं जो आपका जहाँ से आपका जेनेटिक मटेरियल जो है, जेनेटिक मटेरियल से संबंध रखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूक्लियस के बारे में। सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, न्यूक्लियस के बारे में बात करेंगे। तो इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है कि surrounded by nuclear envelope, surrounded होती है एक न्यूक्लियर एनवेलप से, ठीक है ना, जो कि एक कैसी होती है, डबल मेम्ब्रेन। मैंने आपको बताया था कि आपको माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस एंड क्लोरोप्लास्ट तीनों के तीनों कैसे ऑर्गेनल्स हैं, ये तीनों के तीनों आपके डबल मेम्ब्रेनल ऑर्गेनल्स हैं। यानी कि बाई याद रख लेना, बाई लेयर में और डबल लेयर में मत कंफ्यूज होना। एक जो प्लाज्मा, एक जो मेम्ब्रेन होती है, एक जो मेम्ब्रेन होती है वो बाई लेयर की होती है, ठीक है ना। एक मेम्ब्रेन आपकी बाई लेयर की पाई जाती है, ठीक है ना। एक मेम्ब्रेन आपकी बाई लेयर की पाई जाती है, वो भी बाई लेयर किसकी, लिपिड की बाई लेयर, ठीक है ना, लिपिड बाई लेयर की पाई जाती है। तो यहाँ पर दो लेयर पाई जाएंगी, दो मेम्ब्रेन ऐसी पाई जाएंगी, यानी कि यहाँ पर कितनी आपकी चार लिपिड बाई लेयर हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये डबल मेम्ब्रेनल को आपको याद रखना है। इसके बाद परफोरेटेड बाय न्यूक्लियर पोरेस, यानी कि परफोरेटेड होते हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह अगर एक मतलब कुछ चीज़ आदान प्रदान करनी हो अंदर से बाहर, ठीक है ना, उसको बोला गया है यहाँ पर परफोरेटेड बाय न्यूक्लियर पोर। यहाँ पर न्यूक्लियर पोर लगे हुए होते हैं। The nuclear envelope is continuous with the endoplasmic reticulum. और जो यहाँ पर याद रख लेना, ये जो आपका क्या चीज़ है बोला, एनवेलप, ठीक है ना, जो सबसे बाहर का पार्ट है, जो इस न्यूक्लियस के सबसे बाहर का पार्ट है, ये आपका किसका फॉर्मेशन करेगा, ये आपका ER का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है ना। ये किसका फॉर्मेशन करेगा, ER का फॉर्मेशन करने वाला है। अगर मैं यहाँ पर स्ट्रक्चर की बात करूँ तो देखो यहाँ पर जो है आपके इस राइबोसोम, सॉरी ये जो आपका न्यूक्लियस है इससे राइबोसोम्स इसके ऊपर भी जुड़े हुए होते हैं, ठीक है ना, इसके ऊपर भी अटैच होते हैं, ठीक है ना। तो आप इतनी बात याद रख लेना। तो ये थी इसकी स्ट्रक्चर, बाकी और हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे। अब इसका जो फंक्शन होता है, फंक्शन क्या होता है कि houses chromosomes made up of chromatin DNA, ठीक है ना, यानी कि ये क्रोमोसोम्स का निर्माण करता है या फिर क्रोमोसोम्स को रखता है। इसके बाद ये क्रोमेटिन को बनाता है। क्रोमेटिन में आपके DNA जो कि आपका जेनेटिक मटेरियल होता है, प्रोटीन होता है। देखो मैंने आपको पहले ही बताया जो आपका क्रोमेटिन होता है या फिर क्रोमोसोम्स होता है वो दो चीज़ से मिलकर के बना हुआ होता है। एक में होता है आपका DNA, एक में क्या होता है DNA, and दूसरा होता है आपका प्रोटीन, दूसरा क्या होता है आपका प्रोटीन, ठीक है। जो क्रोमोसिन में डीएनए पाया जाता है ये निगेटिव चार्ज का होता है। ये कैसा होता है डीएनए आपका निगेटिव चार्ज का, जबकि जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन आपकी कैसी होती है, प्रोटीन आपकी जो है पॉजिटिव चार्ज की होती है। यानी कि यहाँ पर जो बेसिक अमाइनो एसिड है, याद रख लेना जो बेसिक अमाइनो एसिड है वे आपको मिलने वाले हैं, और उनमें भी सबसे ज़्यादा कौन सा मिलेगा, जो आपका लाइसिन होता है, जो आपका लाइसिन होता है वो अमाइनो एसिड सबसे ज़्यादा मिलने वाला है, क्योंकि मैंने आपको बेसिक अमाइनो एसिड बताए थे HRK, अगर आप भूले ना हो तो, ठीक है ना, HRK, histidine, histidine, arginine and HRK, यहाँ पर K है, ये K for lysine, ठीक है ना, K for आपका लाइसिन, ठीक है। इसके बाद कंटेन न्यूक्लियाई, इसके पास न्यूक्लियाई होते हैं, where the ribosome sub unit are made, जहाँ पर आपके राइबोसोम्स बनते हैं, ठीक है ना, जहाँ पर राइबोसोम्स बनते हैं। Pore regulate entry and exit of material, जो इस न्यूक्लियस के पास पोर होते हैं वे एंट्री एंड एग्जिट को देखते हैं, वे एंट्री एंड एग्जिट को देखते हैं। एक्चुअली इसके पास कुछ चैनल होते हैं, कुछ चैनल होते हैं न्यूक्लियस के पास, ठीक है ना, जो कि क्या काम करते हैं, एक बास्केट जैसा जो हमारे यहाँ पर छबड़ा बोलते हैं, तुम्हारे यहाँ पर टोकरी बोलते होंगे, ठीक है ना, तो जो छबड़े का आकार होता है उस प्रकार से पोर होते हैं, ठीक है ना। हम आगे देखेंगे स्ट्रक्चर, तो उस प्रकार से पोर होते हैं जिनके थ्रू मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। यानी कि देखो बाहर अंदर क्या जाएगा, अंदर कोई भी प्रोटीन जाने वाली है, क्योंकि प्रोटीन जा करके ही जीन को क्या करेगी, जीन को जो है आप मतलब ऑर्डर देगी कि तुम ये चीज़ बनाओ। और बाहर से क्या आने वाला है, कोई भी आपका आरएनए आएगा, डीएनए आएगा, तो उसके लिए एक आपको चैनल चाहिए होता है, ठीक है ना, चैनल चाहिए होता है जो कि आपका बड़ा ही मतलब रेगुलेटेड चैनल होता है, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था ये चैनल आपका कैसा होने वाला है, तो मुझे इसका नाम बताओ, ये F है, V है, या फिर आपका P है, F है, V है, या फिर आपका P है, या फिर कोई और सा है। तो मुझे इस चैनल, मुझे इसका आपका, आपको मुझे इस पोर का नाम बताना पड़ेगा, ठीक है ना।
चलो आगे बात करते हैं, फिर बात करते हैं हम राइबोसोम्स की। राइबोसोम्स क्या करेगा, प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा। प्रोटीन की क्या करेगा, सिंथेसिस करेगा। और जो राइबोसोम्स होता है, राइबोसोम्स किस चीज़ से मिलकर के बना हुआ होता है, तो ये मिलकर के बना हुआ होता है आपका आरएनए, आरएनए एंड आपका प्रोटीन, ठीक है ना। दूसरा क्या होता है, प्रोटीन होती है। याद रख लेना जो आरएनए पार्ट होता है, जो आरएनए पार्ट होता है वो ज़्यादा होता है कंपेयर टू प्रोटीन इस राइबोसोम्स में, ठीक है। और दो सब यूनिट से मिलकर के बना हुआ होता है, एक होती है लार्ज सब यूनिट एंड एक होती है आपकी स्मॉल सब यूनिट, ठीक है ना। एक कैसी होती है, स्मॉल सब यूनिट होती है, जहाँ पर आपका किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर आपके तीन जीन काम करते हैं। यहाँ पर कौन तीन जीन काम कौन करेंगे, सबसे इधर वाला होगा आपका ई, ठीक है ना, E P E P A, ठीक है ना, EPA। इनकी फुल फॉर्म क्या होती है, E for exit होता है, ठीक है ना, E for, चलो मैं आपको बाद में ही बताऊंगा कि इनकी फुल फॉर्म क्या होती है, जब हम मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पढ़ेंगे, जब हम ट्रांसलेशन पढ़ेंगे तब बात करेंगे, ठीक है ना, जब हम ट्रांसलेशन पढ़ेंगे तब बात करेंगे। यहाँ पर एक बात और याद रख लेना, जो आपका रेप्लिकेशन है, याद रख लेना यहाँ पर क्या होने वाला है इस न्यूक्लियस के अंदर, रेप्लिकेशन इस न्यूक्लियस के अंदर ही होगा, रेप्लिकेशन होगा एंड ट्रांसक्रिप्शन होगा, ठीक है ना, रेप्लिकेशन होगा एंड आपका ट्रांसक्रिप्शन इस न्यूक्लियस के अंदर ही होगा। रेप्लिकेशन क्या होता है, जब आपका डीएनए टू डीएनए बने, ठीक है ना, डीएनए से डीएनए बने, इस प्रोसेस को बोल देते हैं आपका रेप्लिकेशन, ठीक है ना। इसको क्या बोलेंगे, आपका रेप्लिकेशन बोला जाएगा। ट्रांसक्रिप्शन किसको बोलते हैं, जब आपका डीएनए से आपका आरएनए बने, उसको बोलते हैं आपका रेप्लिकेशन, ठीक है ना। उसको क्या बोलेंगे आपका, सॉरी, उसको क्या बोलेंगे आपका ट्रांसक्रिप्शन बोलेंगे, ठीक है ना। इसके बाद ये जो आपका राइबोसोम्स है, ये जो राइबोसोम्स है, ये राइबोसोम्स सब साइटोप्लाज्म में आ जाएगा और साइटोप्लाज्म में आने के बाद ये क्या काम करेगा, प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा, ठीक है ना, प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा। या तो ये अटैच हो सकता है ER से, या तो ये अटैच हो सकता है ER से, या फिर ये सेपरेटली आपका कहीं पर भी रहने वाला है, ठीक है ना, सेपरेटली कहीं पर भी रहने वाला है। और ये प्रोटीन जब बनाता है तो आरएनए से, जब हम कहते हैं कि आरएनए से आपकी जब प्रोटीन बनती है, क्या बनती है आपकी प्रोटीन बनती है, तो इस प्रोसेस को हम बोल देते हैं ट्रांसलेशन। इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे ट्रांसलेशन, ठीक है ना। इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, ट्रांसलेशन बोलने वाले हैं, ठीक है ना। इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। और आगे पढ़ेंगे हम डिटेल में। इसके बाद हम देख लेते हैं कि जो आपके एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम होते हैं, यानी कि जो साइटोसोल पार्ट में पाए जाते हैं, the The endomembrane system regulate protein trafficking and performs metabolic function in the cells. अब हम ऐसे organelles को देख लेते हैं जो आपकी प्रोटीन के ट्रैफिकिंग में हेल्प करते हैं, ठीक है ना, मेटाबॉलिक फंक्शन में हेल्प कर लेते हैं, उनको देख लेते हैं। तो फिर आता है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? एंडोप्लाज्मिक की जो उत्पत्ति हुई है, वैसे इसका भी कोई एविडेंस नहीं मिला कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, बट हम मानते हैं कि जो आपका न्यूक्लियर एनवेलप होता है, जो आपका न्यूक्लियर एनवेलप होता है, वहीं से आपकी जो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की उत्पत्ति होती है। यहाँ पर आपकी क्या होता है कि आपका जो आपका न्यूक्लियस एनवेलप होता है, जो आपका न्यूक्लियस एनवेलप होता है, उससे आपका RER, ठीक है ना, क्या बनेगा स्टार्टिंग में RER बनेगा, और इस RER से आपका SER बनता है, ठीक है ना, इस SER बनता है इस RER से। R मतलब रफ, S मतलब स्मूथ। अब ये रफ क्यों कहलाया? क्योंकि इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे जब आपके राइबोसोम्स, जब आपके R for rough भी है एंड R for ribosomes आप याद रख सकते हो, यानी कि RER पे आपके क्या होने वाले हैं, राइबोसोम्स अटैच रहेंगे। बट स्मूथ पे मतलब जैसे कि इसका नाम बता रहा है स्मूथली है, यानी कि यहाँ पर आपके राइबोसोम्स अटैच नहीं होने वाले, ठीक है ना, राइबोसोम्स अटैच नहीं होने वाले हैं। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत अच्छी बात है। अब इस SER से ही आपके काफ़ी सारे ऑर्गेनल्स जो हैं वो जनरेट होते हैं, जैसे कि आपका गोल्जी बॉडी इसी से होगा, ठीक है ना, गोल्जी बॉडी इसी से होगा, या फिर अगर आपकी कोई डायरेक्ट प्रोटीन भी बन सकती है जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन करें। किसका फॉर्मेशन करें? प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन करें, या फिर आपका परऑक्सीसोम्स बनना हो, ठीक है ना, क्या बनना हो आपका, परऑक्सीसोम्स बनना हो तो परऑक्सीसोम्स इसी से बन सकता है, या फिर आपका जो है ऑक्सीजनोसोम्स बनना हो तो वो डायरेक्ट इस SER के थ्रू भी बन सकता है, या फिर आपकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन परऑक्सीसोम्स होते हैं ये आपका गोल्जी बॉडी के थ्रू भी बन सकते हैं। तो जब हम प्रोटीन ट्रैफिकिंग देखेंगे तब हम बात करने वाले हैं। अभी हमें पता चला एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, जस्ट बाहर की लेयर होती है, जस्ट बाहर की लेयर होती है किसके, जो आपका न्यूक्लियर एनवेलप होता है उसके। इसको आपका जो आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है ना, तीन भागों में बांटते हैं। चलो हम आगे ही बात करेंगे क्योंकि यहाँ पर डायग्राम भी आपको अच्छे से रिप्रेजेंटेशन नहीं होने वाला। एक्चुअली ये मैंने रखा आपका जो इम्पोर्टेंट है, इसमें इम्पोर्टेंट है आपके जो फंक्शन है, आपको फंक्शन याद रखने हैं, ठीक है ना, फंक्शन आपको यहाँ पर याद रखने हैं। स्ट्रक्चर क्या है वो हम आगे देखेंगे। तो देखो मैंने आपको बताया कि दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्मूथ ER यानी कि आपका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड दूसरा होता है आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इसके फंक्शन क्या है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, क्योंकि ये आपसे एक साल छोड़ करके दूसरे साल पूछ ले जाते हैं, चाहे तो स्मूथ ER दे दे या फिर आपको रफ ER दे दे। तो जो आपका स्मूथ ER होता है उसका काम होता है सिंथेसिस ऑफ लिपिड, यानी कि लिपिड की सिंथेसिस करेगा। मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, मेटाबॉलिज्म करेगा कार्बोहाइड्रेट्स की। कैल्शियम स्टोरेज करके रखता है मसल्स सेल में, ठीक है ना। डिटॉक्सिफिकेशन करता है ड्रग्स एंड पॉइजन्स का, और डिटॉक्सिफिकेशन कहाँ पर होता है, लीवर में होता है आपका, ठीक है ना। यानी कि लीवर में आपका काफ़ी अच्छा वेल डेवलप आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाने वाला है। तो ये 5 वर्क स्मूथ एंडोप्लाज्मिक के याद रख लेना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। यानी कि synthesis of lipids, metabolism of carbohydrates, calcium storage and detoxification of drugs and poisons, ठीक है ना। ड्रग्स एंड पॉइजन्स डिटॉक्सिफिकेशन करेगा। डिटॉक्सिफिकेशन में क्या होता है कि कोई भी आपके शरीर में जो भी पॉइजन्स बनना है या फिर आपने जो है ड्रग्स लिए हैं उसको जो है एक्सक्रेट कर देना, उसको जो है यूरिन, मतलब एक प्रकार से आप ऐसा समझ सकते हो जो भी आपके शरीर की गंदगी है उसको जो है शरीर से बाहर निकालना, ठीक है ना, उसको शरीर से बाहर निकालना। इसके बाद रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का क्या काम होता है, तो देखो इस पर आर जुड़ा हुआ है, इस पर क्या जुड़ा हुआ है, राइबोसोम्स जुड़ा हुआ है। तो पहला काम तो ये प्रोटीन सिंथेसिस का करेगा, ठीक है ना। पहला काम क्या करेगा, प्रोटीन सिंथेसिस का। Aid in the synthesis of secretory and other protein from bound ribosomes, ठीक है ना। यानी कि ये क्या काम करेगा, ये आपका जो है राइबोसोम्स इसके ऊपर अटैच है तो ये प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा, ठीक है ना, प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा। ऐड कार्बोहाइड्रेट टू ग्लाइकोप्रोटीन, और याद रख लेना यहाँ पर आपका ग्लाइकोप्रोटीन आपका मतलब प्रोटीन के ऊपर जो है कार्बोहाइड्रेट को अटैच करवाता है। प्रोटीन के ऊपर क्या कराएगा ये आपका जो है कार्बोहाइड्रेट्स को ऐड कराएगा, और यहाँ पर फॉर्मेशन होगा आपका ग्लाइकोप्रोटीन का, और ग्लाइकोप्रोटीन आपकी सेल मेम्ब्रेन में हेल्प करती है, सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर में आपकी हेल्प करती है, ठीक है ना। इसके बाद प्रोड्यूस न्यू मेम्ब्रेन, ठीक है ना, जहाँ से आपकी एक नई मेम्ब्रेन बन सकती है। यानी कि इस एंडोप्लाज्मिक जो है आपका जो एंडोप्लाज्मिक है यहाँ पर आपकी ग्लाइकोप्रोटीन बननी है, यहाँ पर क्या बननी है, ग्लाइकोप्रोटीन का निर्माण हो रहा है, और ये ग्लाइकोप्रोटीन जो है डायरेक्ट PM का फॉर्मेशन कर सकते हैं, यानी कि जो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये काम था आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आपका आता है गोल्जी अपरेटस, ठीक है ना। इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद आपका आएगा गोल्जी अपरेटस। एक्चुअली इसको ना जितना आपको जितना इसका रिजोल्यूशन हो सके उतना रिजोल्यूशन इसका बढ़ा लेना, क्योंकि मुझे पता है जब मुझे ही आपका सही से ये नहीं चमक पा रहा तो मैं समझ सकता हूँ आपकी कंडीशन भी। बट देखो मैंने पीछे जो ये आपको डायग्राम दिया है ना, ये वाला, यहाँ पर I think आपको सही चमकेगा, ठीक है ना, इसलिए मैंने ये डबल डबल रखा हुआ है। यहाँ पर इतना छोटा है कि इसको मैं ही नहीं देख पा रहा हूँ, तो इसलिए मैंने इसको जूम किया, ठीक है ना। तो अब चलते हैं हम गोल्जी बॉडी के लिए। गोल्जी बॉडी आपकी कहाँ से जनरेट हो रही है, तो गोल्जी बॉडी आपकी जनरेट होती है SER से, ठीक है ना। कहाँ से जनरेट होगी, SER से आपकी जनरेट होने वाली है। यहाँ पर जो होता है ये स्टैक्स ऑफ फ्लैटेंड मेम्ब्रेन, यानी कि एक फ्लैटेड मेम्ब्रेन होती है। स्ट्रक्चर हम बाद में देखेंगे कि सिस्टर्निया क्या होती है, सिस फॉर्म क्या होती है, ट्रांसफॉर्म क्या होती है, वो हम बाद में देखने वाले हैं, ठीक है ना, जब हम इनको सेपरेटली पढ़ेंगे, क्योंकि इनको सेपरेटली पढ़ना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। गोल्जी बॉडी को हम ट्रैफिक पुलिस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, ट्रैफिक पुलिस के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये जो गोल्जी बॉडी होती है ये क्या काम करती है, जितने भी आपकी प्रोटीन बनती है, जितनी भी प्रोटीन बनती है, इस प्रोटीन का मॉडिफिकेशन, इस प्रोटीन का मॉडिफिकेशन, अगर इस प्रोटीन पे कोई चीज़ ऐड करनी है, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स ऐड करना है या कुछ और करना है तो उसको भी ऐड करेगी। और जो ये प्रोटीन है, जो प्रोटीन है जहाँ के लिए बनी है, जहाँ का इसका डेस्टिनेशन है, चाहे इसका डेस्टिनेशन न्यूक्लियस हो दोबारा से हो, चाहे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, लाइसोसोम्स हो या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो, वहाँ पर पहुँचाने का काम कौन करता है, गोल्जी अपरेटस करता है, ठीक है ना, गोल्जी अपरेटस करता है, यानी कि एक प्रकार से ट्रैफिकिंग का काम करता है। तो अब फंक्शन देखो कि मॉडिफिकेशन ऑफ प्रोटीन करेगा, कार्बोहाइड्रेट ऑन प्रोटीन यानी कार्बोहाइड्रेट्स को जो है अटैच करवाएगा। इसके बाद फास्फोलिपिड करेगा, synthesis of many polysaccharides, very very important, यानी यहाँ पर सिंथेसिस ऑफ मैनी पॉलीसैकेराइड्स हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो रहा था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, यहाँ पर मेटाबॉलिज्म हो रहा था, यहाँ पर मेटाबॉलिज्म हो रहा था, बट यहाँ पर पॉलीसैकेराइड्स की सिंथेसिस हो रही थी। तो ये डिफरेंस याद रख लेना, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना, एग्जाम में पूछा जाता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेटाबॉलिज्म कहाँ पर हो रहा है एंड सिंथेसिस आपकी कहाँ पर हो रही है। मेटाबॉलिज्म मतलब ब्रेकडाउन होना, मेटाबॉलिज्म मतलब ब्रेकडाउन होना, सिंथेसिस मतलब फॉर्मेशन होना, ठीक है ना। तो पॉलीसैकेराइड्स का फॉर्मेशन कहाँ पर हो रहा है आपका, गोल्जी अपरेटस में हो रहा है, ठीक है ना। कहाँ पर हो रहा है, गोल्जी अपरेटस में हो रहा है। इसके बाद सॉर्टिंग ऑफ गोल्जी प्रोडक्ट्स, यानी कि सॉर्ट करेगा, शिपमेंट का काम करेगा। जैसे कि आप एक प्रकार से अमेज़न से कोई सामान मंगाते हो या फिर फ्लिपकार्ट से सामान मंगाते हो तो आपका शिपमेंट आपको लिखा हुआ आता है कि आपका जो है शिप हो गया, शिपमेंट हो चुकी है, ठीक है ना।
यानी कि जो आपका प्रोडक्ट है वो आपका पैकेजिंग होगी अच्छे से, और जो डेस्टिनेशन है, आपकी जो डेस्टिनेशन है वहाँ के लिए निकल चुका है, उसका वही मतलब होता है, ठीक है ना। तो ये गोल्जी बॉडी यही सब काम करवाता है, ठीक है ना, यही सब काम करवाता है। इसके बाद लाइसोसोम्स आ जाता है। लाइसोसोम्स में हाइड्रोलाइज एंजाइम्स भरे हुए होते हैं, ठीक है ना। लाइसोसोम्स में क्या होता है, हाइड्रोलाइज एंजाइम्स भरे हुए होते हैं, जो कि क्या काम करते हैं, जो कि आपके जो है जितने भी सेल की डेब्रिस होती है, जितनी भी सेल की डेब्रिस हो या फिर अनवांटेड आपकी कोई भी कुछ भी मॉलिक्यूल्स बनना हो, उसका क्या करेंगे, उसको तोड़ फोड़ करके अलग कर देंगे, ठीक है ना। उसको जो है उसका ब्रेकडाउन करने वाले हैं। Breakdown of ingested substance, cell macromolecules and damage organelle for recycle, ठीक है ना, और रिसाइकलिंग के लिए भेज देते हैं। Lysosomes, Golgi body, endoplasmic reticulum, ये कैसी होती है, सिंगल लेयर्ड मेम्ब्रेन होती है, ठीक है ना। सिंगल लेयर यहाँ पर आपकी मेम्ब्रेन की पाई जाती है। इसके बाद वैक्यूल्स आ जाता है। वैक्यूल्स आपका पाया जाता है प्लांट के अंदर, ठीक है ना। वैक्यूल्स पाया जाता है स्पेसिफिकली प्लांट के अंदर, ये एनिमल के अंदर आपका नहीं पाया जाता। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपके inorganic material, digestive material जो भी आपके डाइजेशन में है, स्टोरेज का काम करते हैं एक प्रकार से। आप याद रख लेना, अगर शॉर्ट में याद करना चाहो इसको तो ये स्टोरेज का काम करते हैं, ठीक है ना। किसका काम करेंगे, स्टोरेज का काम करेंगे। इसके बाद देखो कुछ और हम आपके मेम्ब्रेनल देख लेते हैं जो कि क्या काम करते हैं, जैसे कि mitochondria and chloroplast change energy from one form to another. हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे कि आपका क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, ठीक है ना। डार्क रिएक्शन आपकी कहाँ पर होती है, आपकी कैल्विन रिएक्शन कहाँ पर होती है, लाइट रिएक्शन क्या होती है, तो वो सब चीज़ हम देखने वाले हैं डिटेल में, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है ना। बट यहाँ पर आप ये समझ लेना जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया डबल लेयर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया डबल लेयर होता है एंड यहाँ पर आपका सेलुलर रेस्पिरेशन होता है। क्लोरोप्लास्ट में आपका फोटोसिंथेसिस होती है, ठीक है ना। क्लोरोप्लास्ट में क्या होगा, फोटोसिंथेसिस होगी, और इन दोनों को सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल्स बोल देते हैं, ठीक है ना। क्यों क्या बोलते हैं, सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनल बोल देते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके राइबोसोम्स होते हैं। यहाँ पर क्या होते हैं, इनके अंदर राइबोसोम्स प्रेजेंट रहते हैं। जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसके अंदर 17S, याद रखना, S for Svedberg unit, ठीक है ना। स्वेडबर्ग यूनिट कहाँ से आई, उन्होंने सेंट्रीफ्यूगेशन करा राइबोसोम्स को सेंट्रीफ्यूगेशन करने के बाद जो उनका मोलिकुलर वेट आया स्वेडबर्ग के अनुसार उन्होंने उसको रख दिया, ठीक है ना। माइटोकॉन्ड्रियल में आपके 55, ठीक है ना, 55 55S के, ठीक है ना, 55S के जो है राइबोसोम्स पाए जाते हैं, ठीक है ना, 54 5 के राइबोसोम्स पाए जाते हैं, ठीक है ना। इस माइटोकॉन्ड्रिया में आपका काफ़ी कुछ पाया जाता है। आउटर मेम्ब्रेन पर पोरिन होते हैं, फिर एक पेरिफेरल मेम्ब्रेन होती है जो कि इनर मेम्ब्रेन के बाद की होती है, फिर इनर मेम्ब्रेन होती है जिसमें आपके क्रिस्टिया पाए जाते हैं। याद रख लेना क्रिस्टिया और सिस्टर्नी, ठीक है ना, इन दोनों में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। जो आपका CR है, जो आपके क्रिस्टिया है वो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाएगा, एंड जो आपका सिस्टर्नी है, ठीक है ना, सिस्टर्नी है, ये आपका कहाँ पर पाए जाते हैं, ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड आपका गोल्जी बॉडी में, ठीक है ना, ये आपका गोल्जी बॉडी, इन दो जगह पाए जाते हैं। जबकि CR कहाँ पर पाया जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाएगा, ठीक है ना। यहीं पर ही आपके जो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन होती है वहाँ पर उसको मैंने आपको बताया कि सिस्टर्न क्रिस्टनिया बोल देते हैं, ठीक है ना। इसके बाद वहाँ पर F0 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 path पे पाया जाता है, ऑर्निथीन पंप पाया जाता है। तो हम बाद में बात करेंगे कि क्या क्या पाया जा रहा है जब हम माइटोकॉन्ड्रिया को पढ़ेंगे, ठीक है ना। हम देखेंगे पूरी की पूरी स्ट्रक्चर देखने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद आपका परऑक्सीसोम्स आ जाता है। परऑक्सीसोम्स क्या होता है, परऑक्सीसोम्स के अंदर एक एंजाइम्स होता है जिसको बोलते हैं कैटालेज, ठीक है ना, जिसको क्या बोलते हैं, कैटालेज। और ये कैटालेज क्या करता है कि हमारे शरीर के अंदर जो आपका H2O2 बनता है, ठीक है ना, H2O2 बनता है यानी कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड बनता है, इसको जो है, इसको क्या करेंगे, ये वाटर में आपका ब्रेक डाउन करवाता है, ठीक है ना। और भी एंजाइम्स होते हैं जैसे कि डिसम्यूटेज एंजाइम्स होता है, वो भी यहाँ पर हेल्प करता है, ठीक है ना। सोडियम डिसम्यूटेज आपका एंजाइम्स होता है। तो हम जब परऑक्सीसोम्स पढ़ेंगे तब बात करेंगे। Contain enzymes that transfer hydrogen of water producing hydrogen peroxidase H2O2 as byproduct which is converted to water by the other in the peroxisomes। यानी कि यहाँ पर देखो परऑक्सीसोम्स में आपके तीन एंजाइम्स होते हैं, ठीक है ना, तीन एंजाइम्स होते हैं, केवल कैटालेज नहीं होता, बट कैटालेज से पहचाना जाता है, ठीक ना, कैटालेज से पहचाना जाता है। डिसम्यूटेज भी होता है, आइसोप्रोपेज भी होता है। तो हम आगे ही बात करेंगे कि कौन कौन सा आपका जो है होने वाला है, ठीक है ना, कौन कौन से एंजाइम्स होने वाले हैं। तो चलो इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। अब देखो ये आपकी एनिमल सेल है, एक आपकी एनिमल सेल है एंड एक आपकी जो कैसी सेल है, एक आपकी प्लांट सेल है, ठीक है ना। प्लांट सेल कैसे है, क्योंकि यहाँ पर आपका वैक्यूल पाया जा रहा है और वैक्यूल क्या काम करता है, स्टोरेज का काम करता है, ठीक है ना, स्टोरेज का काम करता है। इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है ना। परऑक्सीसोम्स मेटाबोलाइज वेस्ट, आपका जो मेटाबोलाइज वेस्ट पर काम करेगा, ठीक है ना, क्योंकि मेटाबोलाइज वेस्ट मतलब जो H2O2 बना वो एक प्रकार से कैसा है, वो हमारा वेस्ट था। जब हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म चल रहा होता है तब हमारे पास H2O2 बनता है, ठीक है ना, तब हमारे पास क्या बनता है, H2O2 बनता है, ठीक है।
ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब ये इनके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन दे रखे हैं, आप पढ़ना चाहोगे तो पढ़ लेना, वैसे मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना, मैंने आपको बता दिया। तो ये लेक्चर हम यहीं पर समाप्त करते हैं और अब हम आगे क्या करने वाले हैं, सेपरेटली आपके जितने भी ऑर्गेनल हैं वे पढ़ेंगे, ठीक है ना। सेपरेटली ऑर्गेनल्स पढ़ेंगे, फिर उसके बाद साइटोस्केलेटन पे चलेंगे, फिर उसके बाद हम एंडोसाइटोसिस एंड आपका एक्सोसाइटोसिस देखेंगे, then उसके बाद हम चले जाएंगे अपना सेल साइकिल पर। फिर हम सेल साइकिल को पढ़ने के बाद सेल साइकिल के चेक पोस्ट पढ़ लेंगे और यूनिट आपकी समाप्त हो जाएगी, ठीक है ना। तो रिवीजन रिकॉल करते रहो, कुछ भी अगर आपको पूछना है पूछ सकते हो भाई साहब, कॉल कर सकते हो। और एक बात को याद रखो यार, थोड़ा सा शेयरिंग कर लो, ठीक है ना, थोड़े से सब्सक्राइबर बढ़वा दो मेरे, ठीक है ना, थोड़े से मेरे क्या आप अपने सब्सक्राइबर ही बढ़ा सकते हो। तो ये रिक्वेस्ट आपसे कि देखो आप औरों को छोड़ो, आप कोई करता नहीं करता, अगर आप बाकी में कुछ करना चाहते हैं चैनल के लिए तो कम से कम 10 सब्सक्राइबर आप अपने आप करवाओ, ठीक है ना। 10 सब्सक्राइबर आप अपने आप करवाओ, यही आपकी दक्षिणा वगैरह होगी, ठीक है ना, यही आपका मेरे प्रति प्रेम होगा। तो कम से कम 10 सब्सक्राइबर जो भी आपने अभी तक, मुझे पता है आप में से काफ़ी सारे ऐसे हैं जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा शेयर करते हैं वीडियो को, अपने स्टेटस पे भी लगाते हैं, ठीक है ना, और बहुत अच्छा लगता है मुझे जब वे अपने स्टेटस पे वीडियो लगाते हैं, बट उससे रिजल्ट नहीं आ पाता, ठीक है ना, रिजल्ट नहीं आ पाते। उससे क्या होगा कि मतलब थोड़ा सा कोई सब्सक्राइबर वगैरह नहीं बढ़ते, तो जितने भी आपके जूनियर्स हैं आपको देखो बात करनी पड़ेगी खुद, आपको बात करनी पड़ेगी खुद, या फिर आप मेरे पास नंबर भेज सकते हो, मैं उसको थोड़ा सा बताऊंगा, ठीक है ना, कि किस प्रकार से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। आपको भी पता है कि मैं आपको कैसा पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना, आपको भी पता है मैं आपको कैसा पढ़ा रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लग रहा है, आपको खुद को अच्छा लग रहा है, तभी आप दूसरों को सजेस्ट करना, ठीक है ना, नहीं तो दूसरों को सजेस्ट मत करना, ठीक है। तो शेयर कर दो और जो है जो वीडियो है इस वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है ना, वीडियो को आप लाइक वगैरह कर दिया करो। तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि हम न्यूक्लियस से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। और हम सेपरेटली ऑर्गेनल्स पढ़ेंगे, ठीक है ना, सेपरेटली ऑर्गेनल्स पढ़ेंगे। मगर मैंने जो आपको पीछे ये समझा है, मैंने जो ये पीछे आपको समझा है ना भाई साहब, एक तो ये वाला डायग्राम, ये वाला डायग्राम और दूसरे नंबर का आपका ये वाला diagram, diagram number 1, diagram number 1, इसके बाद आपका डायग्राम नंबर 2 यानी कि ये टेबल, इसके बाद डायग्राम नंबर 3, डायग्राम नंबर 3 आप लिख करके रख लो, लिख करके रख लो। और जब आप पेपर देने जाओगे ना तो इन डायग्राम में से आपको, इन डायग्राम में से आपको एक नंबर जरूर, मतलब सॉरी एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, एक क्वेश्चन जरूर मिलने वाला है। हो सकता है वो 4 नंबर का हो एंड हो सकता है वो आपका 2 नंबर का हो, ठीक है ना, हो सकता है वो आपका 2 नंबर का हो। तो आपको ये चीज़ें याद करनी है, इनके फंक्शन याद करने हैं, क्योंकि देखो जब मैं आपको सेपरेटली अब पढ़ाऊंगा ना तो मैं इनके फंक्शन नहीं, इनकी स्ट्रक्चर समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है तो मैं आपको स्ट्रक्चर ही समझाने वाला हूँ, स्पेसिफिकली फंक्शन आपको यहीं से याद करना है, ठीक है ना। क्योंकि अगर मैं आपको फंक्शनल इसके बताने स्टार्ट कर दिए तो आप कन्फ्यूज हो जाओगे। पॉलीसैकेराइड्स का कहाँ पर सिंथेसिस हो रही है, गोल्जी बॉडी में, ठीक है ना। और मेटाबॉलिज्म कहाँ पर हो रही है कार्बोहाइड्रेट्स की, ईआर में। तो इन दो बात को भी याद रखनी है, ठीक है ना। जो डिफ्रेंसिएशन है वो ज़रूर याद रखना है इनमें आपको, ठीक है ना। जो डिफ्रेंसिएशन है वो ज़रूर याद रखना है। जो यहाँ पर ऑर्गेनल्स बच गए हैं उनके फंक्शन मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अब आपका ऐसा होने वाला है कि छोटी छोटी सी क्लास आएंगी, छोटी छोटी सी क्लास यानी कि कोई 7 मिनट की, कोई 10 मिनट की, 7 मिनट 10 मिनट ऐसे ही, जब तक ये ऑर्गेनल्स आपके समाप्त नहीं होते, ठीक है ना। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अभी, क्योंकि मुझे काफ़ी सारी आपकी क्लासें रिकॉर्ड करनी है आज ही। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास के लिए, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।